आबकारी घोटाला मामले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल तिहाड़ जेल में बंद हैं। इस बीच शराब घोटाले में फंसे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के लिए सोमवार का दिन काफी अहम माना जा रहा है। दरअसल दिल्ली हाईकोर्ट सोमवार यानी कि आज मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की उस याचिका पर सुनवाई करेगा जिसमें उन्होंने वकीलों से एक्स्ट्रा मीटिंग का अनुरोध किया है। हाईकोर्ट की जज नीना बंसल कृष्णा मामले पर सुनवाई करेंगी। अरविंद केजरीवाल ने निचली अदालत के 1 जुलाई के आदेश को चुनौती दी है, जिसमें जेल अधिकारियों को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए अपने वकीलों से सप्ताह में दो एक्स्ट्रा मीटिंग की अनुमति देने के निर्देश देने संबंधी अर्जी को खारिज कर दिया गया था और जेल अधिकारियों को कई तरह के निर्देश दिए गए थे। अभी निचली अदालत ने केजरीवाल को हफ्ते में सिर्फ दो बार ही अपने वकीलों से मीटिंग करने की इजाज़त दी है। निचली अदालत के समक्ष दायर याचिका में केजरीवाल ने कहा कि वो देश भर में लगभग 30 मुकदमों का सामना कर रहे हैं और निष्पक्ष सुनवाई के अधिकार के आधार पर उन्हें इन मामलों पर चर्चा करने के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए अपने वकीलों के साथ दो एक्स्ट्रा मीटिंग की ज़रूरत है। कोर्ट ने अर्जी खारिज करते हुए कहा कि याचिकाकर्ता के वकील ये बताने में नाकामयाब रहे हैं कि वो उन्हीं आधार पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से दो एक्स्ट्रा मीटिंग के हकदार कैसे हैं, जिन पर पहले के आदेश में चर्चा की गई थी और उसका निपटारा भी कर दिया गया था। अलग-अलग याचिकाओं में केजरीवाल ने कथित आबकारी नीति घोटाले के संबंध में सीबीआई की ओर से दर्ज भ्रष्टाचार मामले में अपनी गिरफ्तारी को चुनौती दी है और जमानत का भी अनुरोध किया है। दोनों याचिकाएं उच्च न्यायालय में लंबित हैं। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को सीबीआई ने 26 जून को तिहाड़ जेल से गिरफ्तार किया था, जहां वो ईडी की दर्ज धन शोधन के एक मामले में अभी भी न्यायिक हिरासत में बंद हैं। आपको बता दें कि दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को 21 मार्च को ईडी ने गिरफ्तार किया था। उन्हें धन शोधन मामले में निचली अदालत ने 20 जून को जमानत दे दी थी। हालांकि हाईकोर्ट ने निचली अदालत के आदेश पर रोक लगा दी थी। दिल्ली के उपराज्यपाल द्वारा आबकारी नीति बनाने और क्रियान्वयन से जुड़ी कथित अनियमितताओं और भ्रष्टाचार की सीबीआई जांच के आदेश देने के बाद 2022 में इस नीति को रद्द कर दिया गया था। सीबीआई और ईडी के मुताबिक आबकारी नीति में संशोधन करते समय अनियमितताएं की गई और लाइसेंस धारकों को अनुचित लाभ पहुंचाया गया। आपको बता दें कि दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की तरफ से दिल्ली हाई कोर्ट में कई याचिकाएं लगाई गई हैं। इससे पहले 2 जुलाई को केजरीवाल की याचिका पर सुनवाई की गई थी। इस दौरान एडवोकेट सिंघवी ने कहा कि केजरीवाल कोई आतंकवादी नहीं है और ना ही उनके देश छोड़कर भागने की कोई आशंका यानी कि फ्लाई रिस्क भी नहीं है। इस दौरान जस्टिस ने पूछा कि अभी अर्जी में आप सिर्फ गिरफ्तारी को अवैध बता रहे हैं, इसमें जमानत के लिए कोई प्रार्थना नहीं है। इस पर सिंघवी ने जवाब दिया और कहा कि हाँ, आप सही कह रहे हैं, हम जमानत के लिए अलग अर्जी दाखिल करेंगे। वहीं सीबीआई के वकील डीपी सिंह ने कहा कि इसी आधार पर एक और आरोपी की याचिका हाई कोर्ट में लंबित है, उस पर जुलाई के तीसरे हफ्ते में सुनवाई होगी। इस पर जस्टिस ने कहा कि उसके साथ ही सुनवाई की तारीख तय कर सकते हैं। कोर्ट ने अगली सुनवाई के लिए 17 जुलाई तय की है। अब सवाल ये उठता है कि आज कोर्ट केजरीवाल के पक्ष में फैसला सुनाता है या फिर कोर्ट निचली अदालत के फैसले को बरकरार रखता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही।